तो लास्ट क्लास में हम लोग किस पर बात कर रहे थे? ड्रोसोफिला के एक्सिस डेवलपमेंट में, और उसमें हमने कहाँ तक कर लिया था? हम लोग जाइगोटिक जीन पे बात कर रहे थे, डिस्कशन कर रहे थे, जिनको हम लोग सेगमेंटेशन जीन भी कहते हैं, सेगमेंटेशन जीन भी कहते हैं। और उन सेगमेंटेशन जीन में बेसिकली हम लोगों ने ड्रोसोफिला में क्या-क्या चीज़ें देख ली थी कि किस तरीके से एंटीरियर, पोस्टीरियर, डोर्सल, वेंट्रल का डिसाइड हुआ था। इसके बाद बाउंड्रीज डिसाइड हो गई थी। बाउंड्रीज कहाँ से डिसाइड हुई थी? सेगमेंटेशन जीन से डिसाइड हुई थी। और इसके बाद नेक्स्ट क्या है कि, अ, सेगमेंट्स बन गए थे पेयर रूल जीन से। और अभी नेक्स्ट हमें क्या करना है कि जैसे हमने बताया था कि सेगमेंट्स और पैरा सेगमेंट्स डिसाइड होते हैं, उसका एंटीरियर पोस्टीरियर डिसाइड करना होता है। तो वो अब नेक्स्ट कैटेगरी जीन करेंगे, और वो जीन कौन से हैं? वो जीन है Segment Polarity Gene. तो अभी तक हम लोगों ने इतने जीन के बारे में डिस्कशन कर चुके हैं, maternal effect gene, gap gene, pair rule gene. आज हम लोग बात करेंगे segment polarity gene. Segment polarity gene में ये इतने जीन होते हैं जिनका इन्वॉल्वमेंट होता है। तो अब सबसे पहले तो हमें ये पता होना चाहिए कि अब हम लोग इस टॉपिक को बढ़ने से पहले आपको हम थोड़ा सा सिग्नलिंग के बारे में बताना चाहेंगे, क्योंकि यहाँ पे सिग्नलिंग जब तक आप नहीं जानेंगे तब तक आपको ये टॉपिक समझ में नहीं आएगा। हम्म, तो आप लोग जब cell cycle, cell signalling, cell signalling पढ़ते हैं तो वहाँ पे आपने सुना होगा हेजहॉग सिग्नलिंग। हम्म, तो हेजहॉग सिग्नलिंग का मतलब हेजहॉग क्या है? हेजहॉग एक तरीके का पैराक्राइन फैक्टर होता है। हेजहॉग क्या है? Hedgehog gene hedgehog protein synthesize करेगा जो कि पैराक्राइन फैक्टर की तरह काम करता है। हम्म, पैराक्राइन फैक्टर का मतलब क्या है? एक सेल किसी पर्टिकुलर लाइगेंड को रिलीज कर रही है और दूसरी सेल के पास उसका रिसेप्टर है और वो उसको रिसीव करती है, तो इसको कहा जाता है पैराक्राइन सिग्नलिंग। तो हेजहॉग सिग्नलिंग पैराक्राइन सिग्नलिंग होती है, हम्म, एक तरीके से जो हेजहॉग क्या है। और अगर हम लोग वर्टिब्रेट्स में हेजहॉग की बात करें तो हेजहॉग वर्टिब्रेट्स में थ्री टाइप्स के होते हैं। सबसे पहले हेजहॉग को ड्रोसोफिला में ही, मीन्स डिस्कवरी की गई थी। सबसे पहले हेजहॉग की डिस्कवरी कहाँ हुई थी? ड्रोसोफिला में डिस्कवरी हुई थी। और ड्रोसोफिला में, आ, जो हेजहॉग है या फिर जो वर्टिब्रेट्स में हेजहॉग है वो दोनों ही होमोलॉगस टाइप के होते हैं। हम्म, तो अगर वर्टिब्रेट्स के हेजहॉग की बात करें तो वर्टिब्रेट्स में थ्री टाइप के हेजहॉग होते हैं। एक होता है सोनिक हेजहॉग, जिसके की ग्रेटेस्ट नंबर ऑफ फंक्शन, बहुत सारे फंक्शंस ऐसे होते हैं जब एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट होता है, मीन्स ये हम वर्टिब्रेट्स की बात कर रहे हैं, अभी ड्रोसोफिला में हम नहीं जा रहे हैं। हम्म, तो बहुत सारे ऐसे एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट के टाइम सोनिक हेजहॉग का रोल होता है, जैसे कि हमारे फिंगर्स का डेवलपमेंट होता है, या अभी हम आपको लिम्ब डेवलपमेंट बताएंगे तो वहाँ पे बताएंगे सोनिक हेजहॉग का क्या रोल है, क्योंकि जो ये हमारे फिंगर्स में जो फिंगर के आपको दिखती है कि एक जो इनका एक अनइक्वल साइज़ है, तो ये किसकी वजह से होता है, ये सोनिक हेजॉग के एक्सप्रेशन की वजह से होता है। तो बहुत सारे ऐसे इंपॉर्टेंट फंक्शन होते हैं सोनिक हेजॉग के। दूसरा एक टाइप का हेजॉग होता है इंडियन हेजॉग, जो कि गट में एक्सप्रेस होता है, कार्टिलेज में एक्सप्रेस होता है, या फिर पोस्ट नेटल बोन ग्रोथ में इसका इन्वॉल्वमेंट होता है इस सोन हेजॉग का, जिसको हम लोग इंडियन हेजॉग कहते हैं। और थर्ड कैटेगरी होती है डेजर्ट हेजॉग, जो कि एक्सप्रेस होता है सर्टोली सेल्स में। सर्टोली सेल्स हमने आपको बताया था कि जब स्पर्मेटोजेनेसिस में वहाँ पे अगर हम लोग सेमानी फेरस ट्यूब्यूल का सेक्शन कटिंग करते थे तो वहाँ पे हमें सर्टोली सेल्स मिलते थे जो कि स्पर्म को नरिशमेंट प्रोवाइड करते थे। तो ये क्या है कि ये एक्सप्रेस होते हैं डेजर्ट डेजर्ट हेजॉग एक्सप्रेस होते हैं सर्टोली सेल्स में टेस्टिस के। और इसके बाद null allele exhibit a deficient spermatogenesis. अगर सपोज कि ऐसा कोई एलील हो जिसमें कि ये डेजर्ट हेजॉग ना एक्सप्रेस हो, तो ऐसे केस में स्पर्मेटोजेनेसिस में डेफिशिएंसी हो जाएगी, मतलब कुछ डेफिशिएंट होगा स्पर्मेटोजेनेसिस, मीन्स कि प्रॉपर स्पर्म की फॉर्मेशन नहीं हो पाएगी। तो ये सोनिक हेजॉग। अब ये सोनिक आ, मतलब कि जो ये हेजॉग है, और हेजॉग को हेजॉग क्यों कहा गया है? हेजॉग को हेजॉग इसलिए कहा गया कि ड्रोसोफिला में अगर हेजॉग का म्यूटेंट बना के देखा गया, ड्रोसोफिला में हेजॉग का म्यूटेंट बना के देखा गया, तो पूरे के पूरे ड्रोसोफिला के ऊपर क्या देखा गया कि कुछ स्पाइन लाइक स्ट्रक्चर थे, पॉइंटेड स्पाइन लाइक स्ट्रक्चर थे। वो जो स्पाइन लाइक स्ट्रक्चर मीन्स कि उसका फिनोटाइप कैसा हो गया, उस पर पॉइंटेड स्पाइन लाइक स्ट्रक्चर बन गए अगर हेजॉग जीन म्यूटेट है ड्रोसोफिला के केस में। अगर ड्रोसोफिला के केस में म्यूटेशन है हेजॉग का तो स्पाइनी पॉइंटेड स्ट्रक्चर बनते हैं। तो इसको, और वो जो स्पाइनी पॉइंटेड एक माउस होता है जो कि फॉरेस्ट में पाया जाता है, वो हेजॉग माउस जिसको बोलते हैं, ब्लैक कलर का होता है बड़ा सा, वो स्पाइनी माउस होता है। तो क्योंकि ड्रोसोफिला के ऊपर वैसे ही फिनोटाइप आ गए जैसे कि स्पाइनी माउस के ऊपर फिनोटाइप होते हैं, स्पाइंस लाइक स्ट्रक्चर बन गए ड्रोसोफिला पे, तो इसलिए इसको हेजॉग रख दिया गया। उस माउस के नाम पर उस जीन का नाम क्या रख दिया गया, हेजॉग रख दिया गया। तो ये हेजॉग मतलब फर्स्ट डिस्कवरी हुई थी, तो इस तरीके से इस प्रोटीन का नाम हेजॉग पड़ गया, क्योंकि ड्रोसोफिला के ऊपर पूरे स्पाइनी अपीयरेंस हो गए जब ये हेजॉग म्यूटेट था, और वो स्पाइनी जो स्ट्रक्चर था वो माउस जो फॉरेस्ट में स्पाइनी माउस पाया जाता उससे सिमिलरिटी शो कर रहा था। अब इसके बाद अगर हम लोग इस हेजॉग के सिग्नलिंग की बात करें, हेजॉग की सिग्नलिंग की बात करें तो ये हेजॉग क्या है, लाइगेंड है, जैसा कि अभी हम लोग बात कर रहे हैं। इस लाइगेंड का रिसेप्टर कौन होता है, पैच्ड रिसेप्टर होता है। इस लाइगेंड का रिसेप्टर कौन है, पैच्ड। अब सपोज कि अभी कोई सिग्नल नहीं है, मतलब कि हेजॉग अभी नहीं है, मीन्स कि अभी सपोज कि ये हेजॉग नहीं है, तो इसमें अब जैसे कि क्या होता है ना कि आप यहाँ पे आ, देख रहे हैं चीज़ें, तो अब पहले एक अगर जब कोई भी सिग्नलिंग होती है तो एक क्या होता है, एक लाइगेंड होता है। हम्म, तो लाइगेंड कौन यहाँ पे है, हेजॉग है। फिर एक रिसेप्टर होता है किसी भी सिग्नलिंग में, फिर एक रिसेप्टर होगा, वो रिसेप्टर कौन है, पैच्ड रिसेप्टर है। फिर इसके बाद किसी भी सिग्नलिंग में कुछ साइटोसोलिक कंपोनेंट होते हैं, कुछ साइटोसोलिक कंपोनेंट होते हैं। तो यहाँ पे जो साइटोसोलिक कंपोनेंट है वो है स्मूथेंड, स्मूथेंड, ठीक है, ये यहाँ पे आप देख पा रहे हैं, यहाँ पे, जो कि मेम्ब्रेन बाउंड होता है। ये क्या है, ये मेम्ब्रेन बाउंड है। और दूसरे साइटोसोलिक कंपोनेंट जैसे कि प्रोटीन काइनेज ए, ये यहाँ पे दिया हुआ है, और एक ये स्लिम बी दिया हुआ है, स्लिम बी। तो किसी भी सिग्नलिंग में एक लाइगेंड होगा, एक रिसेप्टर होगा, कुछ साइटोसोलिक कंपोनेंट होंगे। इस केस में कौन से स्मूथेंड है, प्रोटीन काइनेज ए है, स्लिम बी है। और कुछ होते हैं ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर, क्योंकि अल्टीमेटली किसी पर्टिकुलर जीन को एक्टिवेट कराना पड़ता है, तो कुछ होते हैं ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर। जैसे कि यहाँ के केस में है ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर क्यूबिटस इंटरप्टस, जिसको हम लोग शॉर्ट में सीआई बोलते हैं, ठीक है, ये सीआई, इसको क्यूबिटस इंटरप्टस बोलते हैं। ये क्या है, ये है ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर। तो जब हम लोग हेजॉग सिग्नलिंग पढ़ते हैं तो हेजॉग सिग्नलिंग में लाइगेंड क्या है, हेजॉग, रिसेप्टर क्या है, पैच्ड, साइटोसोलिक कंपोनेंट क्या है, smoothened, protein kinase A, slim B, और ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर क्या है, सीआई। अब ये कैसे वर्क करते हैं, सपोज कि अभी कोई सिग्नल नहीं, मतलब कि ये सोनिक हेजॉग, सॉरी सोनिक नहीं, हेजॉग, हेजॉग नहीं है यहाँ पे। अब अगर हेजॉग नहीं है तो स्मूदेंड की टेंडेंसी क्या होती है कि smoothened want to prevent cleavage of CI. Actually में जो ये स्मूदेंड होता है, ये जो सीआई दिख रहा है आपको, इसको क्लीव नहीं कराना चाहता है, लेकिन ये कर नहीं पाता क्योंकि इससे पैच ने बाइंड करके रखा है। अभी जब कोई सिग्नल नहीं है, पैच रिसेप्टर ने स्मूदेंड से बाइंड करके रखा है और स्मूदेंड चाहता है कि हम सीआई को क्लीव होने से रोक पाएँ, लेकिन वो नहीं रोक पाता है। और ये क्या होते हैं कि जैसे प्रोटीन काइनेज ए है, स्लिम बी है, ये सब क्या होते हैं, एक तरीके से काइनेजेस होते हैं, फॉस्फोराइलेशन करके इस सीआई को क्लीव मतलब डिग्रेड करवा देते हैं। अब ये सीआई डिग्रेड हो गया, तो अब होता क्या है कि तो ट्रांसक्रिप्शन कोई एक्सप्रेशन नहीं होती है, क्योंकि अल्टीमेटली अगर ये सीआई क्लीव नहीं होता तो ये फिर न्यूक्लियस के अंदर जाता। अब सपोज कि रिसेप्टर बाइंड हो गया, रिसेप्टर बाइंड मतलब रिसेप्टर से हेजॉग प्रोटीन ने बाइंड कर लिया, हेजॉग जैसे ही बाइंड हुआ तो ये जो पैच रिसेप्टर इस स्मूदेंड को छोड़ देता है, मतलब ये लीव कर देता है। पैच रिसेप्टर से जैसे ही हेजॉग बाइंड करता है ये स्मूदेंड को लीव कर देता है, और स्मूदेंड क्या करता है, प्रिवेंट करता है इसके क्लीवेज को। अब ये क्लीव नहीं हो पाएगा किसके through, protein sorry protein kinase A और स्लिम बी के थ्रू। और इस ये माइक्रोट्यूब्यूल से कुछ बाइंड किया होता है और इसके बाद इसको फिर क्या होता है कि ये जाता है न्यूक्लियस के अंदर। सी आई क्या होता है यहाँ पे, hedgehog bind to patch, patch no longer inhibit the smoothened, smoothened prevent CI from being cleaved, CI enter nucleus and act as a transcription activator. और ये सीआई अंदर आके क्या करता है, ट्रांसक्रिप्शन एक्टिवेटर की तरह काम करता है और सिग्नलिंग होने लगती है। तो ये होती है क्या, इसको बोलते हैं हेजहॉग सिग्नलिंग। इस सिग्नलिंग का रोल है सेगमेंट पोलरिटी जीन में, इसलिए हम आपको ये सिग्नलिंग बता रहे हैं। ये सिग्नलिंग हमने वर्टिब्रेट्स में बताई है, ठीक है। ऐसी ही सिग्नलिंग आपको ड्रोसोफिला में भी मिलेगी, अभी हम आगे डिस्कस करें। फिर से सुन लीजिए, हेजहॉग सिग्नलिंग के लिए हेजहॉग लीगेंड कौन है, हेजहॉग है। रिसेप्टर कौन है, पैच है। साइटोसोलिक कंपोनेंट, ये तो किसी भी सिग्नलिंग में कुछ कंपोनेंट होते हैं, एक लाइगेंड होता है, एक रिसेप्टर होता है, साइटोसोलिक कंपोनेंट होते हैं, कुछ ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर होते हैं। हेजहॉग सिग्नलिंग में लाइगेंड हेजहॉग है, रिसेप्टर पैच्ड है। आपको यही सब चीज़ें याद रखनी कि इसका रिसेप्टर कौन होता है, पैच्ड होता है। साइटोसोलिक कंपोनेंट क्या है, स्मूदेंड है, protein kinase A slim B है। ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर क्या है, सीआई है। हम्म, अब बेसिकली अगर सीआई न्यूक्लियस के अंदर चला जाए तो ये ट्रांसक्रिप्शन करवा सकता है, मतलब हेजहॉग रिस्पॉन्सिव जीन एक्टिव हो जाएंगे। लेकिन अगर हेजहॉग सिग्नलिंग नहीं होगी तो हेजहॉग रिस्पॉन्सिव जीन एक्टिवेट नहीं होंगे, मतलब कोई फंक्शन नहीं होगा। सपोज कि यहाँ पे क्या है कि अगर को, अभी कोई सिग्नल नहीं है, मतलब कि ये हेजहॉग अभी नहीं था, अभी नहीं है, तो नहीं होने की कंडीशन में जो पैच रिसेप्टर है वो स्मूदेंड से बाइंड करके रखा है और स्मूदेंड को एक तरीके से इनएक्टिव कर दिया है, तो स्मूदेंड अपना काम नहीं कर पाता है। जबकि स्मूदेंड अगर फ्री हो तो ये सीआई को रिलीज होने से, मतलब सीआई को क्लीव होने से रोकेगा, क्योंकि पैच रिसेप्टर ने इसको इनएक्टिवेट, मतलब बाइंड करके इनएक्टिवेट करके रखा है, तो स्मूदेंड कुछ काम कर नहीं पा रहा है। तो ऐसे केस में जो साइटोसोलिक अदर कंपोनेंट जैसे कि प्रोटीन काइनेज स्लिम बी, ये क्या करते हैं कि सीआई को क्या करते हैं, फॉस्फोराइलेट करके क्लीव करवा देते हैं। अब सीआई क्लीव हो गया, जब सीआई क्लीव हो गया तो कोई एक्सप्रेशन नहीं होगी, क्योंकि सीआई एक तरीके से ट्रांसक्रिप्शन एक्टिवेटर था, अगर वो न्यूक्लियस के अंदर जाता तो ट्रांसक्रिप्शन होता, लेकिन जब गया ही नहीं तो ट्रांसक्रिप्शन नहीं होगा, नो एक्सप्रेशन। लेकिन जैसे ही रिसेप्टर से हेजहॉग बाइंड करता है, हेजहॉग ने बाइंड किया, बाइंड किया तो पैच ने स्मूदेन को लीव कर दिया, छोड़ दिया। अब स्मूदेन इनएक्टिव हो गया। जब स्मूदेन एक्टिव हुआ तो इसने क्या किया कि सीआई को क्लीव होने से बचाया, हम्म, सीआई को क्लीव होने से बचाया, मतलब कि प्रोटीन काइनेज ए और स्लिम बी ने अपना काम नहीं कर पाया, इन्होंने फॉस्फोराइलेशन करके इसको डिग्रेड कराया था, क्लीव कराया था, लेकिन अभी क्लीव नहीं हुआ। अब ये क्या हुआ, ये न्यूक्लियस के अंदर गया और हेजहॉग रिस्पॉन्सिव जीन एक्टिव हो गए। अब वो हेजहॉग रिस्पॉन्सिव जीन कौन से हो सकते हैं, मतलब क्या होता है अगर ये हेजहॉग सिग्नलिंग चलेगी तो क्या क्या फंक्शन होंगे। जैसे कि ज़्यादातर हमने बताया हेजहॉग और W N T pathway embryonic development के टाइम बहुत सारा इनका मेजर रोल है। तो जैसे कि लेफ्ट राइट एक्सिस फॉर्मेशन, जैसे सपोज हम ही लोग हैं, हम लोग का लेफ्ट राइट एक्सिस फॉर्मेशन है, लेफ्ट हैंड राइट हैंड है ना, लेफ्ट पैर लेफ्ट हैंड, तो ये क्या, एंड Function ventral patterning of neural tube, neural tube की वेंट्रल पैटर्निंग इसी सिग्नलिंग के थ्रू होती। एंटीरियर, अगर हमारे हैंड्स को देखा जाए तो हैंड्स में जैसे सपोज ये थंब है, फिर इसके बाद ये वाली फिंगर है, फिर ये फिंगर है, फिर ये फिंगर है, और फिर इसके बाद ये जैसे प्रॉपर बन नहीं रहा है, ठीक है, एक ये फिंगर है ना, या सपोज आप इसको थंब मान लीजिए, ये थंब है और बाकी ये इंडेक्स इस तरीके से ये फिंगर है। तो इसमें क्या बता रहा है कि एंटीरियर, थंब को हम लोग एंटीरियर मानते हैं, anterior to posterior of limb, ये पूरा का पूरा जो ये थंब से लेके हम लोग की ये थंब इतना छोटा क्यों होता है, फिर इंडेक्स इतनी साइज क्यों होती, फिर ये मिड फिंगर इतनी बड़ी क्यों होती, फिर क्यों छोटी हो जाती है, इन सब का रीज़न है, मतलब इन सब में होता है सोनिक हेजॉग का फंक्शन। तो एक तरीके से हेजॉग का फंक्शन क्या हो गया कि एंटीरियर थंब को एंटीरियर, जहाँ पे हमारा थंब होता है हम उसके हैंड को एंटीरियर बोलते हैं उस जगह को, आ, मतलब हमारा जो पाम होता है उसका जो थंब होता है उसको हम एंटीरियर बोलते हैं, और जो ये हमारी लास्ट फिंगर होती है इसको हम लोग पोस्टीरियर बोलते हैं। तो एंटीरियर टू पोस्टीरियर जो डेवलपमेंट होती है हैंड्स में फिंगर्स की, उसका भी रीज़न कौन होता है, यही हेजॉग सिग्नलिंग। फिर इसके बाद region specificity of digestive tube, ये सब क्या है, ये सारे फंक्शंस हैं हेजॉग सिग्नलिंग। तो अगर ये सिग्नलिंग चलेगी तो ये सारे एक्चुअली में एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट के टाइम के सारे ये फंक्शन, क्योंकि हैंड तो हमारे एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट के टाइम ही बन गए थे ना, तो ये सारे ज़्यादातर पाथवेज जो सोनिक मतलब हेजॉग है या फिर डब्ल्यू एन टी पाथवे ये कहाँ पे इन्वॉल्व होता है, ज़्यादातर ये एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट में इनका इन्वॉल्वमेंट होता है। अब इसके बाद हम लोग नेक्स्ट पाथवे पे चलते हैं, ठीक, क्योंकि हमने आपसे बार बार बोल रहे हैं क्योंकि इन पाथवेज का इन्वॉल्वमेंट है आगे चल के सेगमेंट पोलरिटी जीन में, तो इसलिए आपको ये पाथवेज का पहले पता होना चाहिए। अब इसके बाद अगर हम लोग डब हम लोगों ने हेजॉग पाथवे देख लिया, अब हम लोग डब्ल्यू एन टी पाथवे को देखते हैं। W N T pathway, W N T क्या है, एक लाइगेंड है, जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं लाइगेंड क्या है, डब्ल्यू एन टी, लाइगेंड क्या है, डब्ल्यू एन टी है। और ये क्या होता है, लिपिड मॉडिफाइड सिक्रीटेड ग्लाइकोप्रोटीन, इनके पास कंजर्व सिस्टीन रिच प्रोटीन होते हैं, मतलब ये लाइगेंड का नेचर है, मतलब डब्ल्यू एन टी जो लाइगेंड है उसका नेचर ये दिया गया। रिसेप्टर क्या है, इस सिग्नलिंग का रिसेप्टर फ्रिजल्ड है जो कि seven pass trans membrane protein होता है, और seven pass trans membrane protein किस कैटेगरी में आते हैं, जीपीसीआर की कैटेगरी में आते हैं, जी प्रोटीन कपल्ड रिसेप्टर। जब आपको आपको सेल बायोलॉजी बताएंगे तो वहाँ पे बताएंगे। तो trans membrane seven pass trans membrane आते हैं जीपीसीआर की कैटेगरी में। Protein cysteine rich domain at binding site. Cytosolic component क्या है, साइटोसोलिक कंपोनेंट है डिशेवल्ड, बीटा कैटनिन, एपीसी और G S K three beta. जैसे कि हमने बताया कि किसी भी सिग्नलिंग में एक लाइगेंड होता है, लाइगेंड यहाँ पे डब्ल्यू एन टी है, रिसेप्टर होता है, रिसेप्टर यहाँ पे फ्रिजल्ड है, साइटोसोलिक कंपोनेंट क्या है, डिसेबल्ड है, बीटा कैटनिन है, एपीसी है और जी एस के थ्री है, G S K three beta. Transcription factor क्या है, transcription factor beta catenin left seven and T C F. अब ये इतना आपको याद होनी चाहिए, ये इतनी चीज़ें आपको सिग्नलिंग में याद होनी चाहिए, इतने कंपोनेंट, तब आप इस सिग्नलिंग को और इजी वे में समझ पाएंगे। हम्म? अब देखिए ये मेम्ब्रेन पे फ्रिजल्ड रिसेप्टर है, इसका ये क्या है, ये इसका लाइगेंड है। अब जब कोई सिग्नल, नो सिग्नल, जब कोई सिग्नल नहीं है, APC bind to beta catenin, beta catenin get degraded, L E F T C F remain as transcription repressor. अब देखिए यहाँ पे क्या है, ये न्यूक्लियस के अंदर दो रिप्रेसर हैं, T C F L E F, ये न्यूक्लियस के अंदर रिप्रेसर हैं और जब इसको मीन्स कि W N T responsive gene को अगर एक्टिवेट होना होगा तो इन रिप्रेसर को हटना होगा, ठीक है। लेकिन ये रिप्रेसर अभी नहीं हटे क्योंकि अभी डब्ल्यू एन टी सिग्नलिंग नहीं चल रही है। तो इसमें क्या है कि जब कोई सिग्नल नहीं है तो एपीसी जो यहाँ पे आप देख रहे हैं, एपीसी, ये जो एपीसी दिख रहा है साइटोसोलिक कंपोनेंट, ये बीटा कैटनिन से बाइंड करता है और बीटा कैटनिन को फॉस्फोराइलेट करके, क्योंकि ये G S K three, G S K three है तो ये काइनेज है तरीके का, पहले बीटा कैटनिन को फॉस्फोराइलेट कराया जाएगा और फॉस्फोराइलेट करके डिग्रेड करा दिया जाएगा। ये तब हो रहा है जबकि अभी सिग्नलिंग नहीं चल रही। अब मान लीजिए क्या हुआ कि रिसेप्टर ने बाउंड कर लिया, रिसेप्टर से सिग्नल ने बाउंड कर लिया W N T, disabled prevent beta catenin from being phosphorylation. कैसे? अब जैसे ही इस पर बाइंड किया फ्रिजल रिसेप्टर से ये डब्ल्यू एन टी बाइंड किया, जैसे ही बाइंड किया तो फ्रिजल रिसेप्टर ने क्या किया कि डिसेबल्ड को एक्टिवेट करा दिया। डिसेबल्ड एक प्रोटीन साइटोसोलिक कंपोनेंट है, जब ये एक्टिवेट होता है तो ये इनहिबिट करता है इस कॉम्प्लेक्स को। जब ये कॉम्प्लेक्स इनहिबिट हो जाएगा तो बीटा कैटनिन को डिग्रेड और यूबिक्विटिनाइजेशन नहीं हो पाएगा, मतलब कि ये डिग्रेड नहीं हो पाएगा। जब ये डिग्रेड नहीं होगा तो बीटा कैटनिन जाता है न्यूक्लियस के अंदर, और जब बीटा कैटनिन न्यूक्लियस के अंदर जाएगा तो ये जो रिप्रेसर है इनको हटा देगा। हम्म, बीटा कैटनिन का न्यूक्लियस के अंदर जाना जरूरी है इन रिप्रेसर को हटाने के लिए, और जैसे ही रिप्रेसर हटते हैं तो W N T responsive gene active हो जाते हैं। समझ में आई बात? हम्म, ये समझ में आया? तो यहाँ पे देखिए disabled prevent beta catenin from being phosphorylation, क्योंकि फॉस्फोराइलेशन के बाद क्या होना है, डिग्रेडेशन होना है, और डिसेबल्ड ने इनिबिट करा दिया कि प्रिवेंट कर दिया कि इसको फॉस्फोराइलेट ना कराया जाए। कैसे? इस डिसेबल्ड ने देखिए यहाँ पे इनिबिशन किया है इनका, A P C G S K three इनको इनिबिट कर दिया है, तो अब ये बीटा कैटनिन फॉस्फोराइलेट नहीं होगा। जब फॉस्फोराइलेशन नहीं होगा तो ये डिग्रेड नहीं होगा, और जब ये डिग्रेड नहीं होता है तो बीटा कैटनिन जाता है न्यूक्लियस के अंदर, और इस तरीके से ये।
क्या होता है कि जब आपको पता लाइगेंड क्या है, डब्ल्यू एन टी है, रिसेप्टर क्या है, फ्रिजल्ड है, मेम्ब्रेन पे ये फ्रिजल्ड रिसेप्टर पाया जा रहा है जो कि एक जी पी सी आर है, ठीक है, G P C R G protein coupled receptor. बस इतना आप जान लीजिए, आगे हम लोग सेल बायोलॉजी में बात करेंगे। डब्ल्यू एन टी क्या है, लाइगेंड है, इसका रिसेप्टर क्या है, फ्रिजल्ड है। हम्म, तो आपको याद रखना है हेजॉग का रिसेप्टर कौन है, पैच, डब्ल्यू एन टी का रिसेप्टर कौन है, फ्रिजल्ड। हम्म, इसके बाद अब क्या होता है कि जो इसके साइटोसोलिक कंपोनेंट जैसे कि जी एस के थ्री, ये सी के वन, ये भी एक काइनेज है, ए पी सी, ये सारे जो कंपोनेंट हैं ये सब क्या करते हैं कि बीटा कैटिन को फॉस्फोरिलेट कर देते हैं। बीटा कैटिन का फॉस्फोरिलेशन हो जाता है। जब बीटा कैटिन का फॉस्फोरिलेशन हो गया तो क्या होगा कि ये डिग्रेड हो जाएगा। हुँ? और अगर बीटा कैटिन का फॉस्फोरिलेशन ना हो तो बीटा कैटिन न्यूक्लियस के अंदर जाएगा। तो क्योंकि ये मॉलिक्यूल एक्टिव हैं तो ये बीटा कैटिन को फॉस्फोरिलेट करके डिग्रेड कर देते हैं जब कोई सिग्नलिंग नहीं चल रही। लेकिन जैसे ही किसी रिसेप्टर से किसी लाइगेंड ने बाइंड किया, वैसे ही क्या होगा कि जो डिसेबल्ड है ये एक्टिव होता है और ये एक्टिव होके इनिबिट कर देता है इन साइटोसोलिक कंपोनेंट को। जब ये इनिबिट हो जाते हैं तो ये बीटा कैटिन को फॉस्फोरिलेट नहीं कर पाते और जब बीटा कैटिन फॉस्फोरिलेट नहीं हो पाता है तो डिग्रेड भी नहीं हो पाता है। और तो बीटा कैटिन जब फॉस्फोरिलेशन होकर डिग्रेड नहीं होगा तो जो रिमेनिंग जो भी बीटा कैटिन है वो न्यूक्लियस के अंदर जाएगा और जब ये न्यूक्लियस के अंदर जाएगा तो ये जो रिप्रेशर है इन रिप्रेशर को हटाएगा और हटा के W N T responsive gene का ट्रांसक्रिप्शन होने लगेगा। ठीक है, तो अब हम लोग, तो अब आप लोगों ने समझ गए, आप लोग समझ गए हेजॉग सिग्नलिंग और डब्ल्यू एन टी सिग्नलिंग। आगे बढ़ते हैं। हम्म, तो अभी तक जितना हम लोगों ने, हाँ, डब्ल्यू एन टी का जो हम लोगों ने पाथवे पढ़ा तो उसके बारे में अभी हम लोग यहाँ पे एक ब्रीफिंग देख लेते हैं। जैसे कि डब्ल्यू एन टी ने क्या किया, फ्रिजल्ड से बाइंड किया, फ्रिजल्ड ने किसको एक्टिवेट किया, डिसेबल्ड को, डिसेबल्ड ने किसको इनहिबिट किया, जी एस के थ्री को। जी एस के थ्री क्या एक तरीके का काइनेज है। अब डिसेबल्ड जब जी एस के थ्री को इनहिबिट कर देगा तो G S K three beta catenin को फॉस्फोराइलेट नहीं कर पाएगा। जब बीटा कैटिन फॉस्फोराइलेट नहीं कर पाएगा तो बीटा कैटिन न्यूक्लियस के अंदर जाके एज ए ट्रांसक्रिप्शन कराने लगेगा। ठीक है, रिप्रेसर को हटाएगा और ट्रांसक्रिप्शन होने लगेगा। ठीक है, और इसके जो डब्ल्यू एन टी पाथवे के क्या क्या फंक्शन है, gastrulation, nervous system formation, limb polarity, muscle formation, eye, gut and reproduction system, it regulate gene expression, cells morphology, differentiation, proliferation, बहुत सारे फंक्शन है, polarity, motility, involve in embryogenesis, adult physiology and disorder. तो बहुत सारे वेरियस फंक्शन हैं इसके डब्ल्यू एन टी और हेजॉग सिग्नलिंग के। ठीक है, अब हम लोग अपने सेगमेंट पोलरिटी जीन पर आते हैं, ठीक है। अब आप लोगों ने ये पाथवे समझ गए हैं तो अब आप लोगों को ये समझने में आसानी होगी कि सेगमेंट पोलरिटी जीन एक्चुअली में कैसे काम करते हैं। हम्म? तो सेगमेंट पोलरिटी जीन हम लोगों ने ड्रोसोफिला के कहाँ तक पहुँच गए थे, हम लोगों ने क्लियर बाउंड्री मीन्स की जो जाइगोटिक जीन थे, जाइगोटिक जीन में गैप जीन ने क्या किया था, एक बाउंड्रीज डिसाइड की थी, और इसके बाद गैप जीन के बाद पेयर रूल जीन ने क्या किया था, सेगमेंटेशन किया था। अब सेगमेंटेशन के बाद सेगमेंट पोलरिटी जीन आते हैं, मीन्स की अब ये ड्रोसोफिला है, इसमें ये सेगमेंट्स हैं, इन सेगमेंट्स में जैसे सपोज कि एक सेगमेंट की अगर हम बात करें तो इन सेगमेंट में भी इन सेगमेंट का एंटीरियर और पोस्टीरियर होगा। तो अब ये डिसाइड किया जाएगा एंटीरियर और पोस्टीरियर ऑफ सेगमेंट। ड्रोसोफिला का तो एंटीरियर पोस्टीरियर हो चुका है, अभी हम लोग को सेगमेंट का एंटीरियर पोस्टीरियर डिसाइड करना है। The pair rule gene activate the transcription of segment polarity gene, क्योंकि ये पेयर रूल जीन के बाद एक्सप्रेस होंगे, क्योंकि इसके जस्ट पहले कौन एक्सप्रेस हुए थे, पेयर रूल जीन, तो इसीलिए पेयर रूल जीन इनको एक्टिवेट करते हैं सेगमेंट पोलरिटी जीन को। Embryo will divide into well precise 14 segment with correct location and definition. Means कि अभी क्या हो रहा है कि जो 14 प्रिसाइज सेगमेंट्स बने हैं उनकी करेक्ट लोकेशन और उनको करेक्ट आइडेंटिफिकेशन देना है। Main function of this gene to decide polarity, polarity decide करना है within each parasegment of embryo. अब क्या होना है कि हर एम्ब्रियो में जो सेगमेंट और पैरा सेगमेंट है उनकी पोलरिटी को डिसाइड करना है, anterior posterior polarity of segment. और वो किसके थ्रू डिसाइड की जाती है, सिग्नलिंग होती है, सेल टू सेल सिग्नलिंग, जिसके थ्रू डिसाइड होती है। और वो सिग्नलिंग आगे हम लोग यही जो हम लोगों ने बात की थी हेजॉग सिग्नलिंग और इसके बाद जो अभी डब्ल्यू एन टी वाली सिग्नलिंग है उसी के थ्रू डिसाइड होगा। The segment polarity gene encode protein that consist of wingless और हेजहॉग। अब देखिए यहाँ पे क्या है कि जो डब्ल्यू एन टी वहाँ पे आप पढ़ रहे थे, यहाँ पे ड्रोसोफिला के, क्योंकि वो हमने वर्टिब्रेट्स का केस बताया था, ड्रोसोफिला के केस में डब्ल्यू एन टी की जगह पे आप विंगलेस सोचिएगा, ठीक है, डब्ल्यू एन टी की जगह पे आप विंगलेस सोचिएगा, ठीक है। The segment polarity gene encode protein that consist wingless और हेजॉग सिग्नलिंग ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर। अब सेगमेंट पोलरिटी जीन में एक सेल टू सेल सिग्नलिंग होती है, उस सेल टू सेल सिग्नलिंग में विंगलेस और हेजॉग सिग्नलिंग चलती है। वो कैसे होती है अभी हम लोग आगे बात करेंगे। अब अगर हम लोग सेगमेंट पोलरिटी जीन की बात करें तो सेगमेंट पोलरिटी जीन ये यहाँ पे इतने सिक्स दिए हुए हैं, विंगलेस जो कि एंटीरियर सेगमेंट में होते हैं, लेकिन आपको ध्यान रखना है कि सेगमेंट पूछा जा रहा है कि पैरा सेगमेंट पूछा जा रहा है, क्योंकि जो सेगमेंट के एंटीरियर में होगा वो पैरा सेगमेंट के पोस्टीरियर में होगा, तो आपको इस चीज पर बहुत ध्यान रखना है। एंटीरियर में विंगलेस, क्यूबिटस इंटरप्टस, पैस्ड और पोस्टीरियर में इनग्रेल्ड, हेजॉग, आर्मिडिलो।
ठीक है। लेकिन यहाँ पे हम लोग सिर्फ एंटीरियर पोस्टीरियर के उसमें, अ, फॉर्म में करें, इसलिए हमने यहाँ पे ऐसा दिया है कि एंटीरियर सेगमेंट्स में विंगलेस, क्यूबिटस, इंटरप्टस, पैच्ड एक्सप्रेस हो सकते हैं, पोस्टीरियर में इनग्रेल्ड, हेजॉग, आर्मिडिलो, ठीक है, पोस्टीरियर में। हम्म। अब इसके बाद तो ये इतने जीन होते हैं, हम्म, कौन कौन से, wingless, wingless, cubitus, interruptus, patched, engrailed, hedgehog, armadillo, fused, gooseberry, pangolin, ठीक है। वहां पे हमने, यहाँ पे हमने सिर्फ इस कंटेक्स्ट में बताया था कि जो एंटीरियर पोस्टीरियर सेगमेंट में होते हैं उसके अकॉर्डिंग बताया था, लेकिन टोटल ये इतने जीन होते हैं, एट है आई थिंक, ठीक है। तो इतने जीन आपको याद करने हैं कि ये किसमें, अ, होते हैं, Segment Polarity Genes में इनका इन्वॉल्वमेंट होता है, ठीक है। तो याद करने के लिए फिर से एक आपको छोटी सी कहानी सुना दे रहे हैं जिससे आपको याद हो जाएगा। हम्म, एक स्टोरी सुन लीजिए। हम्म, तो देखिए क्या है कि, आ, सपोज कि यहाँ पे दो फ्रेंड हैं, दो फ्रेंड, हम्म, दो फ्रेंड थे, कौन, पेंगोलिन, मान लीजिए ये पेंगोलिन है, ठीक है, ये पेंगोलिन, और ये पेंगोलिन अगर आप लोग जानते हो तो ये एक मैमल होता है पेंगोलिन, और ये है आर्मिडिलो, आर्मिडिलो, ठीक है, पेंगोलिन एंड आर्मिडिलो दो फ्रेंड हैं और दोनों ही मैमल होते हैं। अगर आप इनके जूलॉजी में के कंटेक्स्ट में देखेंगे तो दोनों ही मैमल होते हैं। ये दो फ्रेंड हैं, हम्म, किसी वजह से इनमें सेपरेशन हो गया, ठीक है, किसी वजह से इनमें सेपरेशन, ठीक, फिर ये अपनी, अपने रास्ते चले गए और ये भी अपने रास्ते चले गए। फिर कभी बीस साल बाद, सपोज ट्वेंटी इयर्स के बाद इनकी मुलाकात होती है एक रेस्टोरेंट, जिस रेस्टोरेंट का नाम क्या होता है, इनग्रेल्ड, ठीक है, ऐसे नाम होते हैं ना रेस्टोरेंट के, इनग्रेल्ड रेस्टोरेंट नाम था, वहाँ पे इनकी मुलाकात होती है। तो मुलाकात होती है, तो अब क्या हुआ कि भाई टाइम के साथ चीज़ें भूल जाती है ना, तो फिर यहाँ पे क्या हुआ कि इन लोगों में पैचअप हो गया, ठीक। तो पहला क्या हो गया कि दो दोस्त कौन-कौन से, इनग्रे सॉरी पेंगोलिन और आर्मिडिलो, ठीक है, दो दोस्त थे, इनके बीच में सेपरेशन हुआ। ट्वेंटी इयर्स बाद एक रेस्टोरेंट में ये लोग मिले, कहाँ पे, किस रेस्टोरेंट में, इनग्रेल्ड रेस्टोरेंट में मिले। मिलने के बाद भाई बातचीत आपस में हुई, फिर इनके बीच में पैचअप हुआ, ठीक है, पैचअप हो गया। जब इनके बीच में पैचअप हो गया तो फिर इन लोगों ने भाई थोड़ी खुशी वाला माहौल आया, तो फिर इन लोगों ने एक डिश ऑर्डर किया। उस डिश का नाम था, मतलब ऐसी डिश थी कि जिसके जो कि फ्यूज्ड विथ, फ्यूज्ड विथ गूसबेरी, और गूसबेरी एक फ्रूट होता है, स्मॉल साइज का एक फ्रूट होता है। तो इन्होंने एक ऐसी डिश को ऑर्डर किया जो कि फ्यूज्ड थी गूसबेरी के साथ।
जब इन लोगों ने उस डिश को खाया तो बहुत अच्छा फील हुआ और इनके विंग्स लग गए, ठीक है। एक विंग्स होता है क्यूबिटस इंटरप्टस, क्यूबिटस इंटरप्टस एक इंसेक्ट के विंग्स को बोलते हैं, ठीक है। क्यूबिटस इंटरप्टस किसको बोलते हैं? इंसेक्ट के विंग्स को बोलते हैं। तो इन दोनों के क्या लग गए? सपोज कि ये विंग्स लग गए, ठीक है। लेकिन अभी ये बैठे हुए थे। हम्म। फिर क्या हुआ कि एक हेजॉग, हेजॉग कौन है? एक स्पाइनी माउस है, ठीक है। हेजॉग क्या है? एक स्पाइनी माउस है। वो माउस आया और इन लोगों को काट लिया, ठीक है, बाइट किया। तो जब बाइट किया तो जो इनके ये विंग्स लगे थे वो क्या हो गए? विंगलेस, ठीक है। इनके विंग्स जो लगे हुए थे वो विंगलेस हो गए, मतलब बिना विंग्स के हो गए। तो यही स्टोरी है, ठीक। तो आपको कैसे याद करना है कि दो पर्सन थे, पेंगोलिन और आर्मिडिलो, किसी वजह से इनमें सेपरेशन हो गया था। फिर कुछ सालों बाद किसी रेस्टोरेंट, जिस रेस्टोरेंट का नाम इनग्रेल्ड था, वहाँ पे ये मिले। मिलने के बाद टाइम के साथ इनके बीच में पैचअप हुआ। जब पैचअप हुआ तो खुशी में इन्होंने क्या किया, एक डिश ऑर्डर की जिसका नाम था means dish with fused with gooseberry. Gooseberry एक फ्रूट होता है, ठीक है, उसके ये उन्होंने ऑर्डर किया। फिर इन लोगों ने खाया तो खाने पे इनके विंग्स लग गए। लेकिन वहाँ पे रेस्टोरेंट में एक माउस था, स्पाइनी माउस, जिसका नाम हेजॉग था। हेजॉग ने इनको कट किया तो क्या हुआ, बाइट किया तो क्या हुआ कि इनके जो पंख लगे हुए थे, जो विंग्स लगे थे, वो क्या हो गए, फिर से गायब हो गए, तो विंगलेस हो गए, ठीक है। अब हम लोग नेक्स्ट बढ़ते हैं, जो कि हम लोगों ने पढ़ी। अभी हम लोगों ने क्या पढ़ी, डब्ल्यू एन टी और हेजॉग सिग्नलिंग। उस सिग, वो सिग्नलिंग कैसे, जैसे क्या होता है कि दो एडजेसेंट सेल्स हैं, दो एडजेसेंट सेल्स हैं, क्योंकि ये अभी क्या होना है कि सेगमेंट पोलरिटी जीन में डिसाइड करना है एंटीरियर और पोस्टीरियर ऑफ सेगमेंट, एंटीरियर और पोस्टीरियर ऑफ पैरा सेगमेंट। तो दो नेबरिंग सेल्स हैं यहाँ पे, एक सेल है जिसको बोलते हैं विंगलेस हेजॉग पाथवे, ये पूरा क्या है, विंगलेस हेजॉग पाथवे। एक इनग्रेल्ड एक्सप्रेसिंग सेल्स है, यहाँ पे ये क्या लिखा है, इनग्रेल्ड एक्सप्रेसिंग सेल्स है, और ये विंगलेस एक्सप्रेसिंग सेल्स है। दो सेल्स हैं जो कि पास पास में हैं, एक विंगलेस एक्सप्रेसिंग सेल्स है और दूसरा engrailed expressing cells. Wingless expressing cells wingless बनाएगी और इनग्रेल्ड एक्सप्रेसिंग सेल्स हेजॉग बनाएगी। विंगलेस एक्सप्रेसिंग सेल्स का विंगलेस जो है प्रोटीन लाइगेंड जिसको बोलेंगे, उसका रिसेप्टर कौन है, फ्रिजल्ड है। वो कहाँ पाया जाता है, वो पाया जाता है इसके ऊपर, इनग्रेल्ड एक्सप्रेसिंग सेल्स के ऊपर। और हेजॉग जो प्रोटीन है उसका रिसेप्टर कौन है, उसका रिसेप्टर पैच्ड रिसेप्टर होता है, वो पाया जाता है विंगलेस एक्सप्रेसिंग सेल्स में। तो कहने का मतलब क्या है कि दो सेल्स हैं, दोनों सेल्स के रिसेप्टर एक दूसरे के पास पाए जाते हैं। एक सेल प्रोड्यूस करती है विंगलेस, उस सेल का नाम होता है विंगलेस एक्सप्रेसिंग सेल्स। दूसरी सेल प्रोड्यूस करती है हेजॉग, जिसका नाम होता है इनग्रेल्ड एक्सप्रेसिंग सेल।
ठीक है। अब इसके बाद, अब जैसे कि अगर हम लोग फ्रिजल्ड, मतलब कि जो फ्रिजल्ड वाला पाथवे था, जो डब्ल्यू एन टी पाथवे था, उसमें एक डिसेबल्ड था, हम्म, तो वो डिसेबल्ड क्या कर रहा था, किसी काइनेज को रोक रहा था कि वो बीटा कैटनिन को क्या करे, अ, रोके ना, हम्म, बीटा कैटनिन न्यूक्लियस के अंदर जा पाए। तो क्योंकि हम लोगों ने तो वर्टिब्रेट्स का पढ़ा था, अभी हम लोग ड्रोसोफिला का पढ़ रहे हैं, तो ड्रोसोफिला के केस में प्रोटीन का नाम चेंज हो जाएगा। हम्म, जैसे कि रिसेप्टर तो ये फ्रिजल्ड है, ठीक है, और इसका जो मीन्स, आ, ये है, वहाँ पे डब्ल्यू एन टी था, यहाँ पे क्या है, यहाँ पे विंगलेस है, या लाइगेंड, लाइगेंड क्या है, विंगलेस। अब यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि जैसे ही लाइगेंड, अ, फ्रिजल्ड रिसेप्टर से बाइंड किया तो डिसेबल्ड क्या होता है, एक्टिव होता है। डिसेबल्ड का काम क्या था, डिसेबल्ड इनहिबिट करता था काइनेजेस को। अब ड्रोसोफिला के केस में यहाँ पे जो काइनेज का नाम है वो है Z W three, Z W three को इनहिबिट कर रहा है। जेड डब्ल्यू थ्री का काम है फॉस्फोराइलेशन करना, किसको, आर्मिडिलो को। जो वर्टिब्रेट्स के केस में जिसको बीटा कैटनिन कहते हैं, वर्टिब्रेट्स के केस में जिसको बीटा कैटनिन कहते हैं, ये क्वेश्चन भी आपके एग्जाम में आया है। वर्टिब्रेट्स के केस में जो बीटा कैटनिन है, ड्रोसोफिला के केस में उसको बोलते हैं आर्मिडिलो, ठीक है, आर्मिडिलो। आप याद रखिएगा, ये क्वेश्चन भी आया है कि आर्मिडिलो को वर्टिब्रेट्स में या कुछ ऐसे ही दोनों में से किसी एक का नाम दिया गया था और पूछा गया था कि किसके सिमिलर है, ठीक है। तो आर्मिडिलो किसका सिमिलर है, बीटा कैटनिन का। बीटा कैटनिन कहाँ पर था, वर्टिब्रेट्स में, और ड्रोसोफिला के केस में इसको क्या बोलते हैं, आर्मिडिलो बोलते हैं। तो जैसे कि वर्टिब्रेट्स के केस में बीटा कैटनिन का अंदर जाना जरूरी था एक्सप्रेशन के लिए, वैसे ही आर्मिडिलो का भी, क्योंकि आर्मिडिलो और बीटा कैटनिन होमोलॉगस टाइप के हैं, तो उन उसका भी अंदर जाना जरूरी है। तो आर्मिडिलो का अंदर जाना जरूरी है, ठीक है, एक्सप्रेशन के लिए। और जैसे ही आर्मिडिलो अंदर जाएगा, हेजॉग की सिंथेसिस होने लगेगी, हेजॉग की सिंथेसिस हो रहा है। अब हेजॉग के लिए ये हेजॉग प्रोटीन जो बन रही है, इसका रिसेप्टर किसके पास पाया जाता है, विंगलेस एक्सप्रेसिंग सेल्स के पास पाया जाता है। विंगलेस एक्सप्रेसिंग सेल्स के पास पैच रिसेप्टर पाया जाता है। पैच रिसेप्टर से ये हेजॉग प्रोटीन बाइंड करती है, पैच रिसेप्टर से ये हेजॉग प्रोटीन बाइंड करती है। जैसे ही बाइंड करेगी ये स्मूदेंड, स्मूदेंड क्या करना चाहती थी कि क्यूबिटस इंटरप्टस को क्लीव होने से रोकना चाहती थी, हम्म? लेकिन क्योंकि पैच ने इससे बाइंड करके रखा था तो ये अपना ये इनएक्टिव फॉर्म में थी, लेकिन जैसे ही जैसे ही इसने इससे बाइंड किया तो स्मूदेंड एक्टिवेट हो गई और इसने क्या किया कि क्यूबिटस इंटरप्टस को क्लीव होने से रोका, हम्म? और जब ये क्लीव होने से रोकती है तो फिर ये कहाँ जाता है, न्यूक्लियस के अंदर, और अंदर जाके ट्रांसक्रिप्शन एक्टिवेटर की तरह काम करके विंगलेस का एक्सप्रेशन कराएगी और विंगलेस प्रोटीन बन जाएगी। तो देखिए कितनी इंटरेस्टिंग सिग्नलिंग है कि एक सिग्नल एक, एक cell signalling molecule wingless produce कर रही है, उसका रिसेप्टर दूसरी सेल इनग्रेल्ड एक्सप्रेसिंग सेल्स के पाए, पास पाया जा रहा है। Engrailed expressing cells hedgehog produce कर रही है और हेजॉग प्रोड्यूस करने के बाद जो बगल वाली सेल्स, जो नेबरिंग सेल्स, जो कि विंगलेस एक्सप्रेसिंग सेल्स है, उसके पास उसका रिसेप्टर है। तो दोनों जो लाइगेंड प्रोड्यूस कर रहे हैं उन लाइगेंड का रिसेप्टर एक दूसरे के सेल के पास है और वो पूरा यहाँ पे, यहाँ पे दोनों सिग्नलिंग चल रही है, विंगलेस और हेजॉग, हम्म, विंगलेस और हेजॉग सिग्नलिंग चल रही है और इस तरीके से कि लूप फॉर्म में ये सिग्नलिंग हो रही है। हम्म, अब ऐसे तो अगर हम लोग नॉर्मल सिग्नलिंग की बात करें तो आपको समझ में आएगा, अ, में मतलब थोड़ा ये लग रहा होगा, क्योंकि जब हमने फर्स्ट टाइम इस सिग्नलिंग को एमएससी में पढ़ा था तो हमें समझ में नहीं आ रहा था कि ये कर क्या रहा है, इसमें फंक्शन क्या परफॉर्म हो रहे हैं। लेकिन ये डेवलपमेंटल बायोलॉजी के कंटेक्स्ट से ही समझ में आता है कि ये एक्चुअली में एंटीरियर पोस्टीरियर डिसाइड कर रहे हैं। हम्म, तो अब यहाँ पे क्या हो रहा है कि अब इस सिग्नलिंग को हम लोग आगे कैसे ये एंटीरियर पोस्टीरियर डिसाइड करते हैं हम लोग अभी आगे देखेंगे। ये सिग्नलिंग समझ में आई कि दो सेल्स हैं, एक इनग्रेल्ड एक्सप्रेसिंग सेल्स है, एक wingless expressing cells. Engrailed expressing cells क्या एक्सप्रेस करेगी, हेजॉग एक्सप्रेस करेगी, लेकिन इसको हेजॉग एक्सप्रेस करने के लिए इसके ऊपर विंगलेस रिसेप्टर, फ्रिजल्ड रिसेप्टर से विंगलेस को बाइंड होना चाहिए। जब विंगलेस बाइंड करेगा तो डिसेबल्ड एक्टिवेट होगा, डिसेबल्ड डी डब्ल्यू जेड जो कि काइनेज है इसको इनहिबिट करेगा, और जब ये इनहिबिट हो जाएगा तो आर्मिडिलो जो कि बीटा कैटनिन की तरह है वो जाएगा न्यूक्लियस के अंदर, ट्रांसक्रिप्शन शुरू हो जाएगा और हेजॉग की सिंथेसिस होने लगेगी। हेजॉग क्या करेगा, हेजॉग जाएगा पैच रिसेप्टर के पास जो कि पाया जाता है विंगलेस एक्सप्रेसिंग सेल्स, और इनके नाम किसके अकॉर्डिंग रखे गए, जैसे विंगलेस एक्सप्रेसिंग क्योंकि विंगलेस एक्सप्रेस कर रहा है। इनग्रेल्ड में इनग्रेल्ड भी एक्सप्रेस करता है और साथ में हेजॉग भी एक्सप्रेस करता है। ये ऐसी सेल्स है जो कि एक इनग्रेल्ड प्रोटीन होती है उसको भी एक्सप्रेस करता है और हेजॉग को भी एक्सप्रेस करता है। तो इनग्रेल्ड एक्सप्रेसिंग सेल्स में हेजॉग की सिंथेसिस होती है या एक्सप्रेशन होता है, विंगलेस एक्सप्रेसिंग सेल्स में विंगलेस का एक्सप्रेशन होता है। और जैसे ही हेजॉग प्रोटीन ये पैच रिसेप्टर से बाइंड करती है तो ये स्मूदन क्या हो जाता है, स्मूदन फिर क्यूबिटस इंटरप्टस को क्लीव होने से रोकता है और फिर क्यूबिटस इंटरप्टस न्यूक्लियस के अंदर जाता है और न्यूक्लियस के अंदर जब जाता है तो इसके बाद फिर ट्रांसक्रिप्शन होगा और क्या बनेगा, इसके बाद बनेगा ये विंगलेस प्रोटीन, ठीक। और फिर ये विंगलेस प्रोटीन किसके लिए है, तो यहाँ पे एक लूप फॉर्म में सिग्नलिंग चल रही है, मतलब कि एक सेकंड। तो अब हम लोग यहाँ पे देख पा रहे हैं, जैसे जो अभी हम लोगों ने पूरा पाथवे पढ़ा है उसी को देखिए। यहाँ पे क्या है, विंगलेस और फ्रिजल्ड, विंगलेस क्या है लाइगेंड, फ्रिजल्ड क्या है रिसेप्टर, दोनों बाइंड होते हैं, एक्टिवेशन होता है किसका, आर्मिडिलो को। आर्मिडिलो क्या करता है ट्रांसक्रिप्शन में, क्योंकि आर्मिडिलो जब न्यूक्लियस के अंदर जाएगा तो आर्मिडिलो न्यूक्लियस के अंदर एंट्री करता है और हेजॉग की सिंथेसिस कराएगा, ठीक। जब हेजॉग सिंथेसिस होगा, हेजॉग प्रोटीन के फॉर्म में निकलेगा तो ये रिलीज किया जाएगा न्यूक्लियस से, न्यूक्लियस से रिलीज करने के बाद हेजॉग किससे बाइंड करेगी, पैच रिसेप्टर से बाइंड करेगी।
पैच रिसेप्टर से बाइंड करके क्यूबिटस इंटरप्टस को क्या करेगी, एक्टिवेट करके न्यूक्लियस के अंदर जाएगी, और क्यूबिटस इंटरप्टस जब न्यूक्लियस के अंदर जाएगा तो विंगलेस का एक्सप्रेशन होगा। और यहाँ पे एक तरीके से ये पैटर्न का रेगुलेशन होता है। तो ये पूरी एक साइक्लिक फॉर्म में सिग्नलिंग की विंगलेस फ्रिजल्ड बाइंड करके हेजॉग बनाएंगे और हेजॉग एक्सप्रेशन करके विंगलेस बनाएगा। इस तरीके से ये पूरी सिग्नलिंग चलती है। हम्म? अब इसके बाद अगर हम लोग, अब जैसे हमने उस दिन लास्ट क्लास में आपको बताया था कि सेगमेंट और पैरा सेगमेंट, हमने बताया था कि सपोज कि ये ड्रोसोफिला है, और इस ड्रोसोफिला में ये सेगमेंट्स है। सेगमेंट्स कौन से होते हैं? मैक्सिला, ये जो आप लोग ये पढ़ते हैं मैंडिबल, मैक्सिला, लेबियल, है ना। T one, T two, T three क्या है? थोरेक्स के सेगमेंट है, और ए वन से लेके ए नाइन तक क्या है? एब्डोमेन के सेगमेंट है। इनके कंपार्टमेंटेशन फिर से फर्दर होते हैं। मीन्स कि अगर, अगर सपोज कि अगर इनके, इनका कंपार्टमेंटेशन का मतलब कि इनका भी, इन सेगमेंट्स का भी एंटीरियर पोस्टीरियर होता है। ये ड्रोसोफिला का एंटीरियर पोस्टीरियर है, इन सेगमेंट्स का भी एंटीरियर पोस्टीरियर हो रहा है। और जो सेगमेंट का एंटीरियर होता है वो पैरा सेगमेंट का पोस्टीरियर होता है। हमने लास्ट क्लास में आपको बताया था। जैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं कि सपोज ये सेगमेंट वन है, सेगमेंट का एंटीरियर है, ये पोस्टीरियर है, ठीक है। इसके बाद दूसरा आप देखिए, दूसरा सेगमेंट है, इसका ये एंटीरियर है, इसका ये पोस्टीरियर है। अब ये पैरा सेगमेंट्स है, तो जो सेगमेंट का एंटीरियर है, जो सेगमेंट का एंटीरियर है वो पैरा सेगमेंट का पोस्टीरियर है, जो सेगमेंट का पोस्टीरियर है वो पैरा सेगमेंट का एंटीरियर है। फिर जो सेगमेंट, फिर दूसरे सेगमेंट का जो एंटीरियर है वो उसके पहले वाले सेगमेंट का पोस्टीरियर है। तो इस तरीके से आप एग्जैक्टली ये नहीं कह सकते हैं कि सेगमेंट और पैरा सेगमेंट एक ही बात है, ठीक है। सेगमेंट का एंटीरियर और पैरा सेगमेंट का पोस्टीरियर ऐसे ही डिसाइड होता है। तो अब इसके बाद अब हम लोग मेन इस पर आते हैं, इस सिग्नलिंग पे। अब यहाँ पे आपको पता चलेगा कि किस तरीके से इन ये डिसाइड कर रहे हैं, ठीक है, सेगमेंट और पैरा सेगमेंट। अब देखिए यहाँ पे क्या है, हमने आपको बताया था कि पेयर रूल जीन, जब हम फ्यूजी टेराजो जीन और ये सब की बात कर रहे थे तो हमने कहा था कि बहुत इंपॉर्टेंट रोल है इनका जब आगे Segment Polarity Genes सुने। तो देखिए ये इवन स्किप्ड, फ्यूजी टेराजो ये क्या थे, ये पेयर रूल जीन थे। फिर ये इवन स्किप एक्सप्रेस हुआ है, फिर फ्यूजी टेराजो एक्सप्रेस। यहाँ पे जहाँ पे इवन स्किप्ड और फ्यूजी टेराजो नहीं एक्सप्रेस हुआ वहां पे विंगलेस एक्सप्रेस हो रहा है। जहां पे इवन स्किप्ड फ्यूजी टेराजो एक्सप्रेस नहीं हुआ वहां पे विंगलेस एक्सप्रेस हो रहा है। जहां पे फ्यूजी टेराजो या इवन स्किप्ड का कॉन्सेंट्रेशन ज्यादा है वहां पे इनग्रेल्ड एक्सप्रेसिंग सेल्स है। इनग्रेल्ड एक्सप्रेसिंग सेल्स क्या बनाएंगी, यहाँ पे देखिए इनग्रेल्ड एक्सप्रेसिंग सेल्स क्या बनाने वाली है, हेजॉग बनाने वाली है। विंगलेस एक्सप्रेसिंग सेल्स क्या बनाने वाली है, विंगलेस बनाने वाली है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो रहा है कि जो विंगलेस एक्सप्रेसिंग सेल्स है विंगलेस बनाएंगी, इनग्रेल्ड एक्सप्रेसिंग सेल्स हेजॉग बनाएंगी, ठीक। और दोनों का रिसेप्टर एक दूसरे के पास है, दोनों का रिसेप्टर एक दूसरे के पास है, लेकिन दोनों ही नियर बाई सेल्स, देखिए आसपास में ही सेल्स हैं। अब सपोज कि यहाँ पे ये सपोज कि ये वन सेगमेंट यहाँ पे, ये आप इस तरह से देख पा रहे हैं कि जहाँ ये है, ये, ये डॉटेड लाइन से आप समझ पा रहे हैं कि ये वन सेगमेंट के बारे में बताया गया है कि सपोज कि यहाँ से लेके यहाँ तक ये वन सेगमेंट, यहाँ से लेके वहाँ यहाँ तक ये वन सेगमेंट। अब यहाँ पे एंटीरियर साइड में अगर हम लोग सेगमेंट का एंटीरियर की बात करें, जैसे सपोज कि सेगमेंट शुरू हुआ है तो ये सेगमेंट का एंटीरियर, तो ये विंगलेस आपको दिख रहा है, तो सेगमेंट के एंटीरियर में क्या है, विंगलेस है। सेगमेंट के एंटीरियर में क्या है, विंगलेस एक्सप्रेस हो रहा। सेगमेंट के पोस्टीरियर में क्या है, इनग्रेल्ड एक्सप्रेस। और ये दोनों एक दूसरे को सिग्नलिंग करते हैं क्योंकि दोनों के रिसेप्टर एक दूसरे के पास होते हैं। तो इस तरीके से ये अपनी बाउंड्रीज को क्या करते हैं, कन्फाइंड कर लेते हैं। और जब बाउंड्रीज को कन्फाइंड कर लेते हैं तो इस तरीके से एक सेगमेंट का डिसीजन हो गया। और इसके बाद अब इस अगर सपोज कि पैरा सेगमेंट की बात करेंगे तो उल्टा हो जाएगा, जो क्योंकि जो सेगमेंट का एंटीरियर है, जो सेगमेंट का एंटीरियर है वो पैरा सेगमेंट का पोस्टीरियर बनने वाला है। तो अगर हमने कहा कि एंटीरियर में विंगलेस, एंटीरियर सेगमेंट में विंगलेस एक्सप्रेस हो रहा है, तो अगर पैरा सेगमेंट की बात करेंगे तो वहां पे इनग्रेल्ड एक्सप्रेस हो रहा होगा एंटीरियर में पैरा सेगमेंट। देखिए क्या है, यहाँ पे जीन दिए गए हैं पेयर रूल जीन, क्योंकि हमने आपको स्टार्टिंग से ही बताया कि कोरिलेशन होता है जीन के बीच में, सारे जितने भी जीन पढ़ रहे हैं कहीं ना कहीं सबके इन्वॉल्वमेंट होते हैं। अब यहाँ पे जो पेयर रूल जीन है इनका बहुत इंपॉर्टेंट रोल है जब Segment Polarity Gene के एक्सप्रेशन की बात आती है। Segment Polarity Gene, दो जीन की अभी हम लोग बात करते हैं, विंगलेस और इनग्रेल्ड। विंगलेस वहां पे एक्सप्रेस होता है जहां पे पेयर रूल जीन की एक्सप्रेशन नहीं होती है, और इनग्रेल्ड वहां पे एक्सप्रेस होता है जहां पे pair rule gene even skipped या फ्यूजी टराजो की एक्सप्रेशन होती है। तो फिर से सुन लीजिए, पेयर रूल जीन के बारे में हमने बताया था, पेयर रूल जीन में इवन स्किप्ड फ्यूजी टराजो की बात की थी। विंगलेस एक्सप्रेसिंग सेल्स ये क्या है, ये है segment polarity gene. Segment polarity gene मतलब कि विंगलेस वहां पे एक्सप्रेस होगा जहां पे फ्यूजी टराजो या इवन स्किप का कॉन्सेंट्रेशन बिल्कुल होगा नहीं, मतलब जहां उनकी एक्सप्रेशन नहीं होगी। इनग्रेल्ड वहां एक्सप्रेस होगा जहां पे फ्यूजी टराजो या इवन स्किप्ड की एक्सप्रेशन होगी। हम्म? अब क्या होता है कि सपोज हम लोग, ये एक सेगमेंट है, ठीक है, ये एक सेगमेंट है, तो इसको कैसे डिसाइड किया जाएगा। हम्म? अब, अब यहाँ पे ये सेगमेंट है, आप ये सेगमेंट को देख पा रहे हैं, वन सेगमेंट, और ये सेगमेंट में ये विंगलेस जीन है, ये विंगलेस जीन है, ठीक है। ये आपको, ये कॉम्पिटेंट सेल्स हैं, ये कॉम्पिटेंट सेल्स हैं, मतलब कि ये बन सकती हैं लेकिन इनमें अभी एक्सप्रेशन नहीं है। आप सेल को ध्यान से देखिए, ये ब्लू कलर का मतलब या रेड कलर का मतलब कि ये एक्सप्रेस कर पा रहे हैं प्रोटीन को, ये कॉम्पिटेंट है, ये कर तो सकती हैं लेकिन कर नहीं रही हैं, समझ रहे हैं बात को। और तो यहाँ पे एंटीरियर में कौन सी जो विंगलेस जो एक्सप्रेस हो रही उसी से तो डिसीजन लिया जाएगा। तो यहाँ पे एंटीरियर में जैसे भले ही ये सेगमेंट यहाँ से शुरू हुआ है, तो इसके बाद यहाँ पे क्या देखेंगे, सेल्स के एंटीरियर में क्या हो रहा है कि विंगलेस, और इसके सेगमेंट के पोस्टीरियर में क्या है, इनग्रेल्ड है। ये दोनों एक दूसरे को मतलब सिग्नलिंग कर रहे हैं और एक बाउंड्री डिसाइड हो रही है। और क्योंकि ये जो हेजॉग या फिर हम इसको इसकी बात करें इसको विंगलेस को, तो ये एक तरीके से मॉर्फोजन है, तो मॉर्फोजन का डिफ्यूज़न जहाँ तक जाएगा वहाँ तक वो आ, मतलब कि सिग्नलिंग होगी और वहाँ पे बाउंड्री डिसाइड हो जाएगी। फिर यहाँ पे आप देखिए कि ये क्या है, ये विंगलेस एक्सप्रेसिंग सेल्स है, ये इनग्रेल एक्सप्रेसिंग सेल्स है, ये एक दूसरे को सिग्नलिंग कर रहे हैं। जैसे यहाँ पे इसका रिसेप्टर है, पैच रिसेप्टर है, यहाँ पे फ्रिजल रिसेप्टर होगा, तो ये एक इसको सिग्नलिंग कर रहे हैं। और इसके बाद जो हम लोगों ने अभी डायग्राम पहले डिस्कस किया था वही डायग्राम यहाँ पे दिखाया गया कि फ्रिजल रिसेप्टर है, फ्रिजल रिसेप्टर से ये क्या हो रहा है कि ये विंगलेस बाइंड कर रहा है, विंगलेस जब बाइंड कर रहा है तो डिसेबल्ड एक्टिव हो रहा है, डिसेबल्ड एक्टिव हो रहा है तो जेड डब्ल्यू थ्री क्या हो रहा है, इनएक्टिव हो रहा है। और ये फिर बीटा कैटन कहिए आर्मिडिलो कहाँ जा रहा है, न्यूक्लियस के अंदर, और हेजॉग की एक्सप्रेशन हो रही है। जब हेजॉग की एक्सप्रेशन हो रही है तो फिर यहाँ पे ये सिग्नलिंग करके फिर क्यूबिटस इंटरप्टस को अंदर जाके यहाँ पे ट्रांसक्रिप्शन शुरू हो जाएगा। तो विंगलेस, अगर हम लोग सेगमेंट की बात करते हैं, सेगमेंट की बात करते हैं तो विंगलेस कहाँ पे है, विंगलेस हमारा एंटीरियर साइड में एक्सप्रेस हो रहा है और इनग्रेल्ड कहाँ पे हो रहा है, पोस्टीरियर साइड में हो रहा है सेगमेंट के। और अगर हम पैरा सेगमेंट की बात करें तो पैरा सेगमेंट कुछ ऐसे हो जाएगा, ठीक है, इस तरह से हो जाएगा। तो पैरा सेगमेंट के केस में, हम्म, पैरा सेगमेंट के केस में एंटीरियर में क्या हो जाएगा, इनग्रेल्ड। देखिए अब हमने यहाँ से बनाया पैरा सेगमेंट, यहाँ से बनाया, ये सेगमेंट है पूरा और सेगमेंट के आधे से शुरू होगा पैरा सेगमेंट। तो यहाँ पे अगर यहाँ पे देखें तो किसकी एक्सप्रेशन हो जाएगी, फिर यहाँ पे इनग्रेल्ड की एक्सप्रेशन हो जाएगी, ठीक है। पैरा सेगमेंट के केस में एंटीरियर में इनग्रेल्ड की एक्सप्रेशन हो जाएगी और पोस्टीरियर में विंगलेस की एक्सप्रेशन हो जाएगी, ठीक। और ये जो ये सब ये लिखा हुआ ना कॉम्पिटेंट सेल्स, तो कॉम्पिटेंट सेल्स का मतलब कि ये हो सकती थी विंगलेस और इनग्रेल्ड, लेकिन अभी ये ये कैपेबल नहीं है। जो ब्लू और रेड सेल दिख रही वही मेन उनके ही पास कैपेबिलिटी है वो बनाने की, विंगलेस और हेजॉग बनाने की, ठीक। तो उसी से हम लोग डिसाइड करेंगे। जैसे यहाँ पे जो ये बन रहा है हेजॉग, ये डिफ्यूजन शो कर रहा है क्योंकि मॉर्फोजन की तरह काम कर रहा है, तो भले ही, लेकिन जहाँ पे, लेकिन सबसे ज़्यादा कहाँ पे रिसीव हो रहा है, यहाँ पे रिसीव हो रहा है, जो कि विंगलेस के पास जो पैच रिसेप्टर है, आ, मतलब कि जिसके पास जो बहुत पास में है, इसीलिए इस तरीके का यहाँ पे कलर से शो किया गया हैं। The reciprocal loop engrailed synthesizing cell secrete hedgehog protein which maintain expression of wingless, ठीक है। इनग्रेल एक्सप्रेसिंग सेल्स क्या कर रही थी कि एक मतलब कि इनके बीच में एक रेसिप्रोकल लूप है, क्योंकि वो उसको सिग्नलिंग कर रहा है, इनग्रेल्ड एक्सप्रेसिंग सेल्स मीन्स की विंगलेस सेल्स एक्सप्रेसिंग सेल्स को कर रहा है और wingless expressing cells engrailed expressing cells को कर रहा है। तो इसीलिए यहाँ पे क्या एक रेसिप्रोकल लूप चलता है। Engrailed synthesizing cells secrete, engrailed synthesizing cells क्या सिक्रीट कर रही थी, हेजॉग कर रही थी, which maintain expression of wingless, जो कि विंगलेस के एक्सप्रेशन को मेंटेन करती हैं, while wingless maintain expression of engrailed, और इस तरीके से एक दूसरे के एक्सप्रेशन को मेंटेन करके एक दूसरे के लिए सिग्नलिंग करते हैं। This create stable boundary. अब इस तरह का जब प्रोसेस होगा, जब एक दूसरे को, अ, सिग्नलिंग को मेंटेन करेंगी तो एक स्टेबल बाउंड्री जनरेट हो जाएगी, क्योंकि देखिए फिर ये इस तरह से एक लूप फॉर्म में ही चलेगा, है ना, एक स्टेबल बाउंड्री यहाँ पे सिग्नलिंग के बीच में हो गई है, तो एक स्टेबल बाउंड्री बनेगी और जिससे कि और एक सिग्नल सेंटर भी बन जाएगा, क्योंकि पूरा का पूरा विंगलेस एक्सप्रेसिंग सेल्स है उनके बीच में एक सिग्नल सेंटर जनरेट हो जा रहा है। किसका किसका, हेजॉग और विंगलेस का। Diffuse across the parasegment, so gradient generate provide to identity to the segment. और इस तरीके से एक ग्रेडियंट जनरेट हो जाएगा इन प्रोटीन्स का, जिससे कि एक, अ, क्या होगा कि डिसीजन हो जाएगा पैरा सेगमेंट्स का। These cells form signaling center that organize the cuticle formation and segment structure of embryo. मतलब कि इस तरीके से एक क्यूट, क्योंकि अगर आप उसके ऊपर देखेंगे ड्रोसोफिला के ऊपर तो एक क्यूटिकल स्ट्रक्चर होता है, तो क्यूटिकल का फॉर्मेशन होगा, फिर सेगमेंट स्ट्रक्चर एम्ब्रियो का प्रॉपर फॉर्म में बन जाएगा। The segment polarity encode protein constitute of wingless और hedgehog signal transduction pathway. Mutation lead to defect in segmentation. अगर विंगलेस और हेजॉग में म्यूटेशन कर दिया जाए तो इनमें सेगमेंटेशन में म्यूटेशन होगा। अब जो भी हम लोग पढ़ रहे थे उसको यहाँ पे लिख दिया गया है और ये आपको याद कर लेना। अगर आप कंफ्यूज हो रहे हैं, डायग्राम नहीं समझ पा रहे, तो आपको ये तो याद कर लेना क्योंकि ये एग्जाम में पूछा जाता है। एरिया इनग्रेल्ड एक्सप्रेस, अगर, अगर हम लोग इनग्रेल्ड एक्सप्रेसिंग सेल्स की बात करें तो इनग्रेल्ड कहाँ पे एक्सप्रेस होगा, तो सेगमेंट के पोस्टीरियर में, इनग्रेल्ड सेगमेंट के पोस्टीरियर में और पैरा सेगमेंट के एंटीरियर में होगा। अगर विंगलेस की बात करें तो विंगलेस सेगमेंट के एंटीरियर में और इसके पैरा सेगमेंट के पोस्टीरियर में। ये आपको समझ, उस डायग्राम से समझ भी लेना है और यहाँ पे इसको याद कर लेना है कि अगर हम लोग सेगमेंट के एंटीरियर की बात करें तो सेगमेंट के एंटीरियर में क्या एक्सप्रेस होगा, विंगलेस एक्सप्रेस होगा। सेगमेंट के पोस्टीरियर में क्या एक्सप्रेस होगा, इनग्रेल्ड। और अगर हम लोग पैरा सेगमेंट की बात करें तो पैरा सेगमेंट के एंटीरियर में इनग्रेल्ड होगा और पैरा सेगमेंट के पोस्टीरियर में क्या हो जाएगा, विंगलेस हो जाएगा। तो ये चीज़ हो गई। अब इसके बाद यहाँ पे कुछ चीज़ें लिखी हुई हैं, हम लोग थोड़ा सा फास्ट इसको देख लेते हैं। The engrailed gene activate when cell have high level of even skip fusi tarazo. हमने आपको बताया था कि इनग्रेल्ड कहाँ पे एक्सप्रेस होते हैं, वहां पे एक्सप्रेस होते हैं जहां पे pair rule gene even skip fusi tarazo या पेयर्ड जीन ये ज़्यादा होते हैं, जिनकी एक्सप्रेशन जहाँ पे ज़्यादा होती है वहीं पे इनग्रेल्ड एक्सप्रेस होते हैं। Wingless gene activated in those band of cell that receive little और no even skip fusi protein. और जो विंगलेस है वो वहाँ एक्सप्रेस होता है जहाँ पे ये दोनों जीन की एक्सप्रेशन नहीं होती। This cause wingless to be transcribe solely in the row of cell directly anterior to the cell where engrailed is transcribed. ठीक है, the area of engrailed expression posterior of the segment and anterior of the parasegment. हम्म, तो ये आपको समझ में आ रही होंगी चीजें, जो अभी तक जितना बताया वही बस लिखा हुआ है। Engrailed is expressed in 14 stripes. 14 stripes भी हमने बताए थे, 14 स्ट्राइप्स में, आ, एक्सप्रेस होता है across the anterior posterior axis of the embryo. These stripes of engrailed of transcription mark the anterior boundary of transcription mark of the anterior boundary of parasegment and posterior border of the each segment. ठीक, तो जहाँ पे इनग्रेल्ड मतलब आपको बस, अ, वाइस वर्सा समझना है कि जो सेगमेंट में एक्सप्रेस होगा वो पैरा सेगमेंट के पोस्टीरियर में होगा और वो सेगमेंट के एंटीरियर में होगा। हम्म, तो ये, ये था Segment Polarity Genes.